आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
दोस्तों, आज हमें एक सवाल दिया गया है जिसमें हमें कहा है कि त्रिभुज, माफ़ कीजिएगा, कोण ABC में कोई बिंदु P इस प्रकार है कि, यहाँ पे दोस्तों यह त्रिभुज है, त्रिभुज ABC में कोई बिंदु P इस प्रकार है कि P से AB और BC पर डाले गए लंब बराबर है। तो सिद्ध कीजिए कि BP कोण ABC को समद्विभाजित करता है। देखिए यहाँ पे हमने चित्र बनाया है दोस्तों, यहाँ पे त्रिभुज ABC में एक P बिंदु है, P से BC पर हमने एक लंब डाला है और P से इस AB पर एक लंब डाला है और यहाँ पर आपका BP है। तो हमें दिखाना है कि BP इस कोण ABC को समद्विभाजित करता है, यानी यदि मैं इसे कोण एक कह दूँ और इसे कोण दो, तो हमें दिखाना है कि कोण एक बराबर होगा कोण दो के। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इसे हम कैसे करेंगे। यदि हम इसे M कह दे इस बिंदु को और इस बिंदु को N कह दे, तो दोस्तों यहाँ पे यदि हम त्रिभुज P B M और त्रिभुज P B N की बात करें तो देखिए हम क्या-क्या लिख सकते हैं। यहाँ पे हमें सवाल में दिया गया है कि आपका पी एम बराबर है पी एन के, ठीक है, यह दोनों लंब बराबर है ऐसा दिया गया है। और देखिए हम क्या लिख सकते हैं, कोण पी एम बी आपका बराबर है कोण पी एन बी के, क्योंकि दोनों ही कोण 90 डिग्री है। और दोस्तों इन दोनों त्रिभुज में एक उभयनिष्ठ भुजा है पी बी बराबर पी बी। तो हम किससे लिख सकते हैं, आर एच एस से दोस्तों क्या लिख सकते हैं, आर एच एस से हम लिख सकते हैं कि यह दोनों त्रिभुज सर्वांगसम सिद्ध होते हैं। तो यदि यह दोनों सर्वांगसम है दोस्तों तो इनके सभी संगत कोण बराबर होंगे, यानी हम यहाँ लिख सकते हैं कि कोण एक बराबर आ गया कोण दो के। क्यों? क्योंकि त्रिभुज पी बी एम सर्वांगसम है त्रिभुज पी बी एन के। तो यही हमें दिखाना था सवाल में कि कोण एक बराबर आएगा कोण दो के। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।